नमस्कार दोस्तों, SN Electrical Academy के यूटूब सेनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हम नीमी एसाइमेंट का Electrician Trade Theory का सेकेंड येर का फोर्थ समेस्टर सालूशन कर रहे थे। जिसमें हम अब तक फोर्थ समेस्टर में टोटल 130 कोश्चन का सालूशन किया हुआ है। इस वीडियो में हम 131 नमबर से आगे के कोश्चनों को हल करेंगे। ये वीडियो उन इस्टूडेंट के लिए इंपोर्टेंट होगी। जो इस्टूडेंट ITI सेकेंड येर में हैं और उनका CBT एक्जाम देना है तो वो इस्टूडेंट इन कोश्चनों को अच्छे से देख सकते हैं और समझ सकते हैं। किसी कोश्चन में अगर किसी स्टूडेंट को दाउट होता है तो हमें कमेंट बाक्स में कमेंट कर सकते हैं हम उसका रिप्लाई जरूर देंगे। और साथी साथ कमपटिशन एक्जाम की तयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए भी ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट होगी। तो दोस्तों आईए आज के कोश्चनों को हम देखते हैं। पिछली वीडियो में हमने 130 तक कोश्चन का सालूसन किया हुआ था। इसमें हम 131 नंबर कोश्चन का सालूसन करेंगे। 131 नंबर कोश्चन करा है कि एसी ड्राइब में बेसिक ऑपरेटर पैनल में LCD का उद्देश से क्या होता है। पहले तो आप जानिए B.O.P. का फुल फार्म क्या होता है। B.O.P. का फुल फार्म होता है बेसिक ऑपरेटर पैनल होता है। और साथी साथ इसमें LCD भी दिया हुआ है LCD LCD का फुल फार्म होता है Liquid Crystal Display। अर्थाथ AC ड्राइब में B.O.P. में LCD का उद्देश से क्या होता है। अर्थाथ उसके पैरामेटर की रिप्रजेंट करने के लिए एक डिस्पले होती है। इसी डिस्पले पर वो प्रदर्सीत करता है। तो आपसन जो A दिया हुआ है, ड्राइब की इस्तिती को संकेत देता है। नहीं, B जो है AC ड्राइब के पैरामेटर की निगरानी करता है। पैरामेटर को ये डिस्पले पर LCD पर प्रदर्सीत करता है। इसलिए आपसन नंबर B सही हो जाएगा। नेक्स्ट कोश्चन, 132 नंबर इसमें कहा रहा है कि रोटेशन की दिशा बदलने के लिए AC ड्राइब के BOP कुंजी बटन का सही अनुकरम आप्रेशन क्या होता है। अभी बताए, BOP का फुल फार्म हुआ, बेसिक ओपरेटर पैनल और इसमें जो कुंजी बटन यानि प्रेश ऑन, प्रेश अफ जो बटन होते हैं, वो कैसे होते हैं तो ओ, अउन हो जाएगा, उसके बाद आफ हो जाएगा उसके बादर रिभूँ आप देखेंगे, किस पोजीशन में है, उसके बाद पुलना है है अन पोजीशन में आजाएगा जो की option A दिया हुआ on review यानि आफ नहीं है तो ये नहीं होगा B जो है press off तो ये भी नहीं होगा press on होना चाहिए C option है press on, off, review और on यानि option number C सही हो जाएगा Next question 133 number 133 number में कह रहा है कि AC drive के BOP में PROG data button का उद्देश क्या होता है BOP आया इसका पुना full farm जो होगा basic operator panel होगा और PROG data जो है इसका भी full farm होता है प्रोग्राम एंड प्रोग्रामर पी आरोजी का फुल फार्म होता है तो इसमें BOP में PROG data का उद्देश से जो होता है वो data collection में मदद करता है option जो A है वो parameter setting को बदलने के लिए नहीं यह parameter data को संग्रह करेगा इस्टोर करेगा तो यह नहीं होगा B जो है दर्ज किये गए data और factory संग्रहित data को संग्रहित करने के लिए किया जाता है यह आपसन नमबर 20 ही हो जाएगा next question 34 34 very very most question है 134 नमबर इसमें कहा रहा है कि DC motor में बल अगून के समानुपाती क्या होता है DC motor में जब आप पढ़ेंगे अगर संट के respect में आप देखेंगे तो टार्क समानुपाती फाई आई यह होता है armature current और इसमें जो है संट motor में flux जो होता है वो constant होता है तो finally जो formula बनता है टार्क समानुपाती आई यह बनता है armature current यानि अगर armature current बढ़ाएंगे तो उसी ratio में टार्क भी बढ़ेगा तो option जो A दिया हुआ है वो back EMF, back EMF टर्क के समानुपाती नहीं है armature current है तो यह गलत हो जाएगा B जो है filled धारा फिल्ड धारा नहीं है यह armature धारा है तो यह भी नहीं होगा C रों का voltage यानि terminal voltage भी नहीं होगा यह भी नहीं होगा क्योंकि armature current है D जो है armature current यानि option number D सही हो जाएगा armature current next question 135 नमबर 135 नमबर कह रहा है कि BF drive में IGBT क्या है BF यानि full farm होगा variable frequency drive में IGBT यानि insulated gate bipolar transistor यानि variable frequency drive में IGBT insulated gate bipolar transistor का क्या होता है यह एक inverter switch device की तरह कारे करता है इसका याद रखिएगा full farm BF drive का BF drive का full farm हो जाएगा variable frequency drive में IGBT का जो होता है वो inverter switch की तरह काम करता है option जो A दिया हुआ है वो inverter switch device है यानि option number D सही हो जाएगा next question 136 नमबर 136 नमबर में कह रहा है कि BSI drive का कारे क्या है BSI इसका पहले आप full farm देखिए BSI का full farm जो होता है voltage source inverter होता है BSI का full farm क्या हुआ voltage source inverter हुआ तो यह जो करेगा यानि voltage source inverter हुआ यानि यह जो होगा AC का AC में भी convert करेगा option जो A है AC को DC में AC को DC में rectifier करता है इसलिए यह नहीं होगा B जो है AC को AC में परिवर्तित करेगा अर्थात converts AC to AC इसलिए option number B सही हो जाएगा next question 137 number इसमें कहा रहा है कि क्यों AC drive लागातार प्रक्रिया सयंत्रों में उप्योग की जाती है AC drive जो होती है और DC drive होती है AC drive की जो सनरचना होती है वो सरल होती है और DC की जटिल होती है AC को high speed पर चला सकते हैं DC को high speed पर नहीं चला सकते AC में रख रखाओ की कम जरूरत परती है जबकि DC में रख रखाओ की ज़्यादे जरूरत परती है ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें ब्रस और कम्यूटेटर रहते हैं तो उसमें घिसने का चांसे रहता है इसलिए DC drive को ज़्यादातर देखरे की आवसेक्ता परती है और AC को कम देखरे की आवसेक्ता परती है साथ ही साथ AC का जो आईव होता है वो ज्यादे होता है DC की आईव जो होती है वो कम होती है तो आपसन जो देखते हैं इसमें आपसन जो ए है वो चलाने में आसान होता है AC drive असान तो होता है निर्माण में मजबूत होता है ये भी होता है बहुत अधिक सुरुवात बला गुण होता है ये भी होता है रख रखाओ मुक्त एवं लंबा जीवन काल यानि आपसा नमबर इस सभी सही है लेकिन इसमें जो अच्छा है जो सब में इंक्लूड है वो आपसा नमबर इस सही हो जाएगा नेक्स्ट कोशन 138 नमबर इसमें कह रहा है कि DC drive का उप्योग करके DC संट मोटर की अधार गती कैसे बढ़ाई जा सकती है तो DC संट मोटर में अगर फिल्ड फ्लक्स जो होता है वो आर्मेचर ये जो है वो गती जो होती है फ्लक्स के ब्यूत करमानुपाती होती है यानि हम फिल्ड फ्लक्स की गती को कम कर दें तो स्पीड बढ़ जाएगी क्यों क्योंकि ये आपस में ब्यूत करमानुपात के संबंद में है आपसन जो ए है वो फिल्ड करेंट को कम करें अर्थात फिल्ड करेंट को जब कम करेंगे तो फिल्ड करेंट के समानुपाती होता है फिल्ड फ्लक्स Filt current को जब हम कम करेंगे तो Filt flux कम हो जाएगा और यहां देख रहा है कि Filt flux जब कम हो जाएगा तो यह गती अधिक हो जाएगी और यहां कह रहा है कि अधार गती को कैसे बढ़ाना है यानि Filt flux को कम करके और Filt flux option में नहीं दिया हुआ है तो क्या हो सकता है कि फिल्ड करेंट को कम करके जो कि यहां दिया हुआ है इसलिए आपसन जो ए है फिल्ड करेंट को कम करके यानि आपसन नमबर ए सही हो जाएगा नेक्स्ट कोश्चन 149 नमबर इसमें कहरा कि आरमेचर और फिल्ड नियंतर ड्राइब से नियत टार्क कैसे प्राप्त किया जा सकता है नियत टार्क प्राप्त करने के लिए पहला नमबर फ्लक्स कांस्टेंट होना चाहिए अगर संट मोटर है तो और इसमें कहरा कि आरमेचर और फिल्ड नियंतर ड्राइब में नियत टार्क करना है तो आरमेचर और फिल्ड कंट्रोलिंग तरीके से मोटर को चला रहे हैं और इसमें नियत टार्क हमको प्राप्त करना है तो उसमें हमको बोल्टेज जो है ना बोल्टेज कंट्रोल करना पड़ेगा आपसन जो ए है फिल्ड करेंट को कम करेंगे नहीं दी जो है फिल्ड करेंट को बढ़ाएंगे ये भी नहीं होगा C जो है armature current को कम करेंगे ये भी नहीं होगा D जो है armature voltage को नहीं अंतरित करेंगे यानि option number D सही हो जाएगा Next question दोस्तों इस वीडियो में हम 149 तक ही question को रखते हैं जब इसका हम next part लाएंगे तो 140 number question से solution करेंगे दोस्तों यदि हमारा explain करने का तरीका आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like करें, share करें और यदि आप इस channel पर नए हैं और अभी तक channel को subscribe नहीं किया हुआ है तो please दोस्तों channel को subscribe कर लें तो इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए, bye bye, take care